मैंने पूछा गायका ने इतने कम कपड़े क्यों पेने हैं? वो बोले सद्गुरु सरक यही बिकता है. मैंने कहा ये क्या है? कोई और उनके कपड़े तैक कर रहा है. ये चुन्ना नहीं हुआ. ये दुनिया से स्त्री प्रकृती की सुन्दर्दा को मिटाने का पक्का तरीका है. ये एक तरह से इसका नतीजा है कि आर्थिक मिशिनली से पूरी दुनिया चलती है. आज की कारेकरम में आने से पहले, मेरी तेरा साल की बेटी मुझसे पूछ रही थी, क्या मैं एक सवाल पूछ सकती हूँ? मैंने कहा बिलकुल. तो ये उसकी और से है. समाज में रचे गए इस पूरे स्त्री पुरुश मामले को उसने उठाया है. जिससे वह प्रभावित है. और उसने कहा, मैं जानने को उच्चुक हूँ कि क्या आज की युवाओं के लिए अगर कोई सला हो, तो वो क्या होगी? देखिए, लिंग एक व्यक्तिगत चीज है. माफ कीजी, मैं बहुती बुनियादी शब्दों में कह रहा हूँ. प्लीज. किसी की पैंट में जो है, उससे मेरा या आपका कोई लेना देना नहीं है. उसका महत्व सिर्फ कुछी जगाउं पर है, जैसे बाथरूम और बेडरूम में, बाकी जगाउं में, आपका लिंग महत्व पूर्ण नहीं है. सवाल आपकी क्षमता का होता है, आप क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, आपकी क्षमताएं क्या हैं? हमें दुनिया को ऐसा बनाना होगा, जहां किसी को दूसरों के शरीर से कोई लेना देना ना हो, सिर्फ शारीरिक संबंधों में इसका महत्व है, बाकी समय ये दूसरों से संबंधित नहीं है, इसके लिए महिलाओं को भी इस तरह सोचना होगा. पर फिल हाल स्तरियां पूरी तरह से स्तरियां पुर्शों के सपने के हिसाब से ही जा रही है, क्योंकि जैसे कल मुझे किसी संगीतकार से चर्चा करनी थी और मैंने कहा, ठीक है, मुझे कुछ सुनाईए आप, तो उन्होंने एक वीडियो चलाया, माफी चाहूंगा कि मैं इसे शब्द कह रहा हूं, पर मैं ये इसलिए कह रहा हूं, क्योंकि मुझे दुख है कि स्तरियां ऐसे प्रस्तुत की जा रही है, और एक गायका स्टेज पर भीतरी वस्रों में है, मैंने पूछा गायका इतने कम कपड़ों में क्यों है, वे बोले सद्गुरू सिर्फ यही बिकता है, मैंने कहा ये क्या है, ये महिलाओं का भयानक शोषन है, और वे इसमें सहीयोग कर रही है, वे जो चाहे पहन सकती हैं, ये मेरा काम नहीं है, पर अगर वे उसे सिर्फ इसलिए पहनती हैं क्योंकि वही बिकता है, तो ये समाज में सही नहीं है, ये उनका जिनु के लिए महत्वपून है, उन्हें ये स्थापिद करना होगा कि आपका शरीर आपका काम है। ठीक है। आपका शरीर ऐसी चीज नहीं है कि हर राह चलते व्यक्ति का उस goof से लेना दीना हो। हर किसी का आपके शरीर से कुछ लेना देना होना जरूरी नहीं। लोगों को आपके बुद्धी से जुडने की जरूरत है, लोगों को आपकी प्रतिभा पहचानने की जरूरत है, सड़क पर हर किसी का आपके शरीर के साथ शामिल होना जरूरी नहीं, शरीर के अपने प्रयोजन है, उसकी अपनी सुंदर्ता, अपनी प्रकृती है, वो एक अल टै कर रहा है अगर महिलाओं को स्वतंत्र होना है तो इसे बदलना होगा तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि जैसे पुरुश की ताकत की जगा दिमाग-мहतवपूर्ण बन गया है वैसे ही स्तृरी की चमड़ी की जगा भी दिमाग को महत्वपून बनना होगा तो फिलहाल ये बेतुका लग सकता है नई नई स्त्रियां ऐसी ही होती है नहीं पुरुषों ने महिलाओं से ऐसा होने की उमीद की है स्त्रियां ऐसी नहीं है मैं अपने जीवन में काफी स्त्रियों को जानता हूँ इससे मुझे साफ पता है कि वे ऐसी नहीं है पर उन्हें लगता है कि उनसे यहीं उमीद की जाती है क्या ये सूपर महिला लक्षन है कि वे इसे इस तरह परिभाशित करते हैं कि महिलाओं खुद को एक खास तरह से प्रस्तुत करना चाहती है नहीं, ये दुनिया में स्त्री प्रकृती की सुंदर्ता नश्ट करने का पकत तरीका है, क्यूंकि फिलहाल पुरुष प्रकृती को असली सफलता माना जा रहा है। अगर सफल होना हो, तो आपको पुरुष की तरह अपनी ताकत दिखानी होगी, इसे बदलना होगा, क्यूंकि ये एक तरह से इसका नतीजा है कि आर्थिक मशीनरी पूरी दुनिया को चला रही है। जब सिर्फ पैसों का लेंदेन माईने रखता हो, तो सब कुछ एक बाजार होता है। सब इस बार में हैं, देखिए बाजार में अगर मैं कम देकर जादा लेता हूँ, तो मैं स्मार्ट हूँ, है ना? अलो, अगर मैं बाजार जाता हूँ और जादा देकर कम लेता हूँ, तो मैं बेवकूफ हूँ, पर आपको समझना होगा कि आपके घरों में मुझे यकीन है कि ये आपके लिए भी सच है, मैंने महिलाओं को कई तरीकों से काम करते देखा है, मेरी अपनी मा, बहने, मेरी च भी लोग माइने रखते हैं, उन्हें क्या मिलेगा ये महत्वपून नहीं है, यही उनके जीवन को सुंदर बनाता है, ये सिर्फ घर पर ही नहीं, समाज में भी होना चाहिए, कि सभी दूसरों के लिए कुछ बेहतरीन करने की कोशिश करें, यही स्त्री प्रकृती है, फिल कैसे जी नहीं रहा, कोई अपना मोर्चा नहीं छोड़ पाता, सभी हमेशा एक दूसरे के खिलाफ हतियार तने हुए हैं, क्यूंकि हर जगा बाजार है, आप हर जगा यही देखते हैं कि फाइदा कैसे हो सकता है, नहीं, ऐसे मनुष्य अच्छी तरह नहीं जी सकता, जैसे लोग मैंने अपने आसपा से कठा किये हैं, वे बिना कुछ मांगे अपनी जान देने को तयार हैं, मेरे जीवन में यही सबसे सुन्दर बात है, क्यूंकि दुनिया में यही सबसे महत्वपून है हर जगा एक बाजार है, यानि हम हमेशा किसी का फाइदा उठाना चाहते हैं, है न? जब आपका मन बाजार बन जाए, तो कोई चेतना नहीं होगी, जीवन के सूक्षम पहलू नहीं होगे, इस दुनिया में स्तरी प्रकृती की कोई जगा नहीं होगी, पुरुष प्रकृती राज करेगी, सिर्फ जीतना जरूरी होगा, हर चीज में शोशन होगा, प्रेम जर जगीदारी से ही आप जीवन को जान सकते हैं, और कोई तरीका नहीं है, आपने सूपर महिला शब्द कहा, मैं कहूंगा, मेरी माँ एक सूपर महिला थी, उन्होंने जीवन में एक रुपिया नहीं कमाया, पर वे सूपर महिला थी, परिवार में सबसे ज़्यादा सम्मानित थी क्या उन्होंने कभी पूछा मुझे क्या मिलेगा नहीं पर वे एक सूपर महिला थी